नमस्कार दोस्तों, मेरी क्लास में आपका फिर से स्वागत है। आज हम Possessive Pronouns क्या है ये देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Possessive pronouns यानी ऐसे शब्द या ऐसे प्रोनाउंस जो ये बता रहे हैं कि आप किसी चीज के हकदार है या किसी चीज के ऊपर आपका अधिकार है। ऐसे शब्द को हम Possessive pronouns कहते हैं। Possessive pronouns कौन कौन से हैं ये देखेंगे। प्रोनाउंस में आई My बन जाता है। My मतलब मेरा। You Your बन जाता है। Your मतलब तुम्हारा या तुम्हारी। We Our बन जाता है। Our यानी हमारी या हमारा। दे Their बन जाता है। Their यानी उनका या उनकी। ही His बन जाता है। His यानी उसका या उसकी। She Her बन जाता है। Her यानी उसकी या उसका। It Its बन जाता है। Its यानी इसका या इसकी। तो चलिए अब एग्जाम्पल के साथ और आसानी से सीखते हैं। This is my book. दोस्तों यहाँ पे My मतलब मेरा या मेरी, ये मेरी किताब है यानी इस किताब के ऊपर मेरा अधिकार है, ये बताना चाह रहे हैं। इसलिए My यहाँ पे Possessive pronoun हो गया। इसी तरह से this is Your car, ये तुम्हारी कार है। यहाँ पे कार किसकी है? तुम्हारी, इसलिए यहाँ पे Your Possessive pronoun बन जाता है। She is Our mother, ये हमारी माँ है और यहाँ पे Possessive pronoun बन जाता है। इसी तरह से it is Their cat, यहाँ पे बिल्ली उनकी है, यहाँ पे Their मतलब उनकी, इसलिए किसकी बिल्ली है ये बताने के लिए हम Possessive pronoun इस्तेमाल करते हैं। This is His room, ये उसका कमरा है। यहाँ पे उसका यानी His Possessive pronoun बन जाता है। This is Her bag, ये उसका बैग है। यहाँ पे बैग किसका है ये बताने के लिए हम Her इस्तेमाल करते हैं, इसलिए यहाँ पे Her Possessive pronoun बन जाता है।
इसका कलर क्या है, यानी कौन सा कलर है ये जानना चाहते हैं तो हम यहाँ पे Its इस्तेमाल करते हैं। Its यहाँ पे Possessive pronoun बन जाता है। तो दोस्तों, हमारी क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपको मेरी क्लास अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आप इसी तरह से इंग्लिश से जुड़ी सारी बातें जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपसे एक भी क्लास मिस ना हो। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए अलविदा।